ओके, नेक्स्ट अब आपके पास Einstein summation law. In an n dimensional space if an index is repeating in a term then we take summation from 1 to n in that. अब देखिए यहाँ पर आपके पास n डायमेंशनल स्पेस आप जानती हैं जो हम लेते हैं, ठीक है, अगर उनमें आपके पास जो इंडेक्स है अगर वो रिपीट कर रहा है, ठीक है, तो उस टर्म का हम जो समेशन है वो 1 से एन तक लेंगे, ऐसा Einstein Summation थ्योरी या फिर लॉ कहता है, ठीक है। जैसे कि आपके पास जो एक टर्म है, एक टर्म आपके पास एक टर्म मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर, अ, ए आई जे बी आई, ठीक है। तो देखिए आपके पास आई इंडेक्स है आपके पास, तो देखिए यहाँ पर जो आपके पास इंडेक्स है, ठीक है, वो आई यहाँ पर दो जगह आपके पास रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, तो आपके पास ये आपके पास Einstein Summation लॉ के हिसाब से खुलेगा 1 से लेकर एन तक, तो जे तो आपके पास वैसे का वैसे ही रहेगा, J one B one A J two B two A three J B three and so on up to N B N J, A N J B N. Okay, ऐसे ही जब हमने जो ट्रांसफॉर्मेशन लिखा था, ट्रांसफॉर्मेशन हमने क्या लिखा था, ट्रांसफॉर्मेशन हमने ये लिखा था ना, D X I equals to summation summation J one to N curl X I over curl X bar J D X bar J, ठीक है। तो इसे आप कैसे लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पर इंडेक्स रिपीट हो रहा है, ठीक है, और इंडेक्स रिपीट हो रहा है तो उसे हम 1 से लेकर एन तक लिख सकते हैं, तो इसको आपको हमेशा शो करने की जरूरत नहीं है, अब से ये रूल बन गया है, ठीक है। तो इसको मैं सिंपली ऐसे लिख सकता हूँ, आपके पास ये ऐसे लिखा भी जा सकता है, ठीक है। तो ये हमारे पास Einstein Summation लॉ के हिसाब से है। वैसे ही आपके पास आपने क्या निकाला था, डी एक्स बार आई, इसके लिए भी तो निकाला था, ये आपने कितना निकाला था, ये आपने summation again J one to N equals, J one to N curl X bar I, curl X bar I over curl X J D X J, ठीक है। तो इसे आप कैसे लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पर ये रिपीट हो रहा है, तो इसे हम देखिए ये अंडरस्टूड है कि आपके पास 1 से लेकर एन तक खुलेगा, तो इसे मैं सिंपली लिखूंगा curl X bar I over curl X J D X J, ठीक है। तो ऐसे लिखा जाएगा आपके पास ये, यहाँ पर आपके पास जे क्या है, रिपीटिंग टर्म है, ठीक है, जे तो आपके पास रिपीटिंग टर्म है, लिख देता हूँ मैं रिपीटिंग टर्म। और जो आपके पास आई है, देखिए आई आपके पास लेफ्ट साइड भी है राइट साइड भी है, लेफ्ट साइड भी है राइट साइड भी है, तो आपके पास ये आई क्या होता है, ये आई आपके पास है फ्री इंडेक्स, ठीक है। तो ये टर्म्स भी आप याद रखेंगे साथ के साथ, ठीक है। अब जैसे कि हमें पूछा जाता है कि डी एक्स वन बताइए, डी एक्स वन, तो डी एक्स वन आपके पास, डी एक्स वन का आपके पास मतलब क्या है, ये आपके पास आप आई को 1 रख दीजिए, जे का समेशन खुलेगा आपके पास, तो आप लिखेंगे curl X one over curl X bar one D X bar One plus curl x one curl x bar two d x bar two plus so on up to आपके पास कहाँ से कहाँ तक ये समेशन वन से लेकर एन तक खुलेगा, ठीक है? तो आप लिखेंगे curl x one over curl x bar n and d x bar n तो ऐसे एंड अप हो जाएगा। ऐसे ही आपको अगर ऐसे पूछा जाता है कि डी एक्स बार थ्री ये बताइए तो डी एक्स बार थ्री आप यहाँ से देखिए, ये आपको याद होना जाना चाहिए अब, ठीक है? तो आप लिखेंगे, अब देखिए आपके पास ये कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है? आई कांस्टेंट हो जाएगा, आई फ्री इंडेक्स है, ठीक है? तो curl x bar three over, अब यहाँ से आप जे समेशन खोलेंगे वन से लेकर एन तक, one d x one plus curl x bar three curl x two d x two plus so on curl x bar three and curl x up to n है ना आपके पास डी एक्स एन, ठीक है? तो इस तरीके से आप इसे ओपन करेंगे, तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। अब जो आपके पास ये रिपीटिंग टर्म है, इसका दूसरा नाम आपके पास डमी इंडेक्स भी कहा जाता है। काफ़ी बुक्स में आपको देखने को मिलेगा डमी इंडेक्स। डमी इंडेक्स आपके पास सिंपली वो टर्म है जिसे आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है? चेंज करने का मतलब क्या है, जैसे कि आप इसे ही ले लीजिए, ठीक है? इसे आप अगर डी एक्स आई, ठीक है, डी एक्स बार आई आपके पास, तो आपके पास ये है d x bar i is equals to क्या लिखा हुआ है, curl x bar i curl x j और डी एक्स जे, ठीक है। अब रिपीटिंग टर्म आपके पास ये, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको आप curl x bar i curl x k d x k, क्योंकि रिपीटिंग टर्म है, हमें पता है कि जो रिपीटिंग टर्म होती है उनका आपके पास समेशन वन से लेकर एन तक चलता है। ये रिपीटिंग टर्म है, समेशन वन से लेकर एन तक चलता है। ऐसे ही आप इसे curl x bar i curl x कुछ भी पी डी एक्स पी, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास ये डमी इंडेक्स भी कहलाता है इसी वजह से, क्योंकि आप इसे चेंज कर सकते हैं। और अगर दूसरी तरफ बात की जाए कि आपके पास ये फ्री इंडेक्स, फ्री इंडेक्स वो आपके पास जो रिपीट नहीं हो रहा है टर्म में, टर्म में आपके पास रिपीट नहीं हो रहा है, रिपीट नहीं हो रहा है तो आपके पास फ्री इंडेक्स है, ठीक है, सिंपली यही बात है। नेक्स्ट आप कुछ बातें नोट कर लीजिए। आपके पास यहाँ पर आपको नोट कि अगर आपको ऐसा दे रखा है, अगर आपको ऐसा दे रखा है एक्स एन स्क्वायर और आपके पास एक्स एन क्यूब, देखिए अब आपको ऐसा दे रखा है तो इसको ऐसा लिखना, तो इसको आप ऐसे नहीं लिख सकते, ये एकदम गलत है, ये इसके बराबर नहीं होता, इसको आप इंडिविजुअली सॉल्व करेंगे, ठीक है। और दूसरी तरफ अगर आपको ऐसे दिया जाता है summation, summation j one to n summation, summation i one to n A I x I अगर आपको स्क्वायर दे रखा है, स्क्वायर दे रखा है तो इसको आप कैसे खोलेंगे, इसको आप दो बार लिखेंगे। दो बार लिखने का ये मतलब नहीं है कि आप इसे ऐसे लिख देंगे A I X I A I X I, ठीक है, I one two N, I one two N. इसको ऐसे लिखना एकदम गलत है। आप जब भी ऐसे लिखेंगे तो आप इंडेक्स भी चेंज कर देंगे, इंडेक्स के लिए भी समेशन आएगा आपके पास। तो आप लिखेंगे इसे I one two N J one two N, ठीक है, तो A I X I A J X J, ठीक है। तो इसे आप इस तरीके से लिखेंगे। इसे और अगर सिंप्लीफाई वे में लिखूँ मैं तो इसे और भी सिंप्लीफाई वे में आप ऐसे लिख सकते हैं, I one two N J one two N A I A J X I X J, ठीक है, ये सही तरीका है।